So welcome back to another video. In this video we gonna discuss about properties of vector addition. So hello everyone this is Gaurav. I hope you all are doing well. So मैं पता है हमारी जो vector addition होता है उसकी दो properties होती है. तो हमारी community और दूसरी होती है हमारी associated property. Community property में आता है हमारा community property का मतलब होता है vector a plus vector b is equal to vector b plus vector a. means जैसे हमारा 5 plus 2 is equal to 2 plus 5 होता है means दोनों तरफ हमारा 7 आता है. तो इसी तरीजी से हमारी होती है commutative property. लेकिन हमारी यह इतनी easy नहीं होती है. जैसे 3 plus 2 is equal to 2 plus 3 तो simply हमारा दोनों तरफ 5 ही आना है. लेकिन community property में क्या होता है इसमें हम करते हैं वेक्टर से deal करते हैं. तो vector से deal करने के जैसे हम simply कुईसी number को add करते हैं तो simply इसको add कर लेते हैं लेकिन vector को add करने के लिए भी हमारे special rules होते हैं तो यहाँ पर भी हमारी commodity property है उसमें कुछ हमारी specialty होती है तो इसमें आता है vector a plus vector b is equal to vector b plus vector a इस चीज़ को हमें करना है proof तो इसका proof कुछ इस तरीके से आता है जिसे हमारे पास होता है यह हमारे पास एक parallelogram होता है इसमें हम यूज करते हैं अपने triangle वाले लोगों तो इसमें आता है सबसे पहले जो हम इसको माल लेते हैं अपना vector a जैसे हमारी यह वाली इस साइड पैलोल गराम में opposite side equivalent parallel होती है तो अगर यह हमारा वेक्टर नहीं है तो यह भी वेक्टर a हो जाएगा और अगर यह वेक्टर b है तो यह भी क्या हो जाएगा हमारा वेक्टर b हो जाएगा इसकी direction हमारी इस साइड है अगर हम हमारी इसकी direction इस साइड इस साइड है तो यह जो हमारा यह वाला बीच वाली डाइगनल है यह हमारा क्या रिपर्जेंट करता है यह रिपर्जेंट करता है हमारा ट्रेंगल लो से यह इधर जारी इधर जारी तो यह वाली साइड क्या रिपर्जेंट करेंगे हमारा रिजल्टेंट और इसी तरीके से हमारा एक यह sum करके जो number आएगा उसको result है डिक्तरी की से उसको vector को represent करेगा तो इसको हम पहले हम समझते हैं समझने में सबसे पहले vector A और vector B हमने माल ली है हमारी यह वाली line जो हमारी यह वाली line है यह represent कर रही है vector A को और यह वाली हम पहले यह वाली line है यह represent करते है vector B वो सबसे पहले हम triangle में आते है P Q R मिस हमाते है P Q R इस वाले triangle में इस वाली triangle में क्या देखते है vector A plus vector B is equal to PR मिस ट्रेंगलो से देखते है तो vector A plus vector B is equal to क्या जाता है vector PR फिर आते हैं हम अपने triangle PLT-R में Ptr में लूज घ्लो से क्या घते हैं और व्यक्तर यूजे क्या पर तों करते हैं यह व्यक्तर प्लिंग्रचन सेजिए मारे क्या जाता है यह u9 log मुट्ध होजाते हैं आपस में equal हो जाते हैं, तो अबर यह आपस में equal हो जाएंगे, तो हमारा जो हमारा vector PR, vector PR है वो equal है, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, जो हमारी left hand side है, यह भी हमारी आपस में equal हो जाएंगे, means हमारा vector A plus vector B is equal to, किसके आजाएगा, vector B plus vector A, यह आती हमारी community property of vector addition, So next property आती हमारी associative property, यह भी बिल्कुल हमारी simple property होती है, इसका statement क्या होता है, कि हमारा vector A plus vector B in bracket plus vector C is equal to vector A plus in bracket vector B plus C, कुछ इस तरीके से हमारा इसका statement होता है, इसका proof भी हमारा बिल्कुल simple होता है, इसमें लेते हैं हमारी अपना coordinator लेते है, means हमारी एक four-sided closed figure लेते हैं, यह हमारा parallel प्लूल्ग्राम नहीं है इसमें च्छा करते हैं हमारा यह PQR हमने इसकी नेमिंग कर लिए और हमारी एक साइड को माल लेते हैं बना वेक्टर वेक्टर के लिए हम हमें उपर अपना एरो लगोता है उसको डीनोट करते मतलब अगर हम किसी नंबर के अपर या किसी चीज़ के पर एरो लगाते है उसका मतलब हो जाता है हमारा vector तो उसका proof हमारा कुछ इस तरीकी से होता है सबसे पहले हम लेते है PQR मिन्स हम जाते हैं अपना triangle PQR में PQR में हम देखते हैं अगर हम vector A plus vector B करें तो by triangle लो क्या आ जाते है हमारा vector A plus vector B is equal to vector PR PR हमारा vector आ जाता है इसको माल लेते हैं बना फर्स्ट एक्विशन सेकेंड आते हैं हमारी PTR मिन्स हम लेते हैं बना triangle P T and R इसमें क्या करते हैं vector जो हमारा यह होता है vector C plus vector यह वाला मतलब PR plus RT means vector PR plus C is equal to आ जाता है हमारा यह P T means vector जो हमारा यह आता है PR PR को हम क्या लिख देते हैं फर्स्ट वाल इक्वेशन से vector A plus vector B PR की जंगा direct हमने क्या लिख दया है vector A plus vector B plus यह प्लस यह क्या है हमारा vector C vector C हमने से लिख रखा यह का आ जाता है वार ट्रेंगल लोग किसके एकवाल P T means हमारे vector R के पी टी की जंगा हम आर भी लिख सकते हैं या फिर हमने पी टी लिख रखा इसको माल लेते हैं अपना second equation फिर आते हैं अपना triangle QRT means अपना आते हैं QRT हम आते हैं इस वाले triangle में करते हैं जैसे vector B plus vector C क्या जाता है हमारा QT के एकवाल आ जाता है तो by triangle लो Q पहले B plus C is equal to किसके आ जाएगा Q2 means यह direction में तो opposite direction में हमारा by triangle QT क्या जाएगा हमारा एक तरी से resultant means B plus C is equal to क्या जाएगा vector QT इसको माल लेते हैं अपनी third equation फिर इसी तरीके से हमारा next triangle में ज A plus vector QT is equal to क्या जाएगा by triangle लो vector PT तो vector QT की हमें value पता ही है QT की value है B plus C तो vector A plus vector A plus B plus C is equal to PT यह जाता है vector A plus vector B plus C is equal to PT के एकवाल यह जाते है हमारी fourth equation और हम अपनी second equation और fourth equation को देखे तो यह भी PT और यह भी हमारा PT के एकवाल आ रहा है तो means हमारी यह वाली term भी क्या होंगे ह हमारी आपस में इकवाल होंगी तो from second and fourth equation vector A plus vector B in bracket plus vector C is equal to vector A plus in bracket vector B plus vector C तो इस तरीके सा हमारा जो associative property होता है उसका यह प्रूफ होता है यह में लिए हम यूज करते है हमारा यहां से examination में एक मतलल numerical type question आता है हमारा उसमें हमें प्रूफ करना होता है कि जो हमारा यह हमारा ABC की value दी होती है वो associative है यह मतलब associative और commutative यह जो vector addition है यह है नहीं इस चीज का हमारा इसमें examination में प्रूफ आता है और उनका जो derivation है यह भी हमारा examination के लिए important है so this is all about today अगर वीडियो helpful लगे तो प्लीज को लाइक जरूर करना और चैनल को subscribe करते हैं वक्त नोटिफिकेशन बैल को ओल पर किलिक कर लेना बिलते हैं अपने next video में जिसमें हम करने वाले हैं अपना next derivation